नमस्कार दोस्तों, आज एक और पारिवारिक कहानी में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज की कहानी है मंदिर की सीढ़ियों पर ठोकरें खाने के लिए माँ को छोड़ने वाले बेटे ने जब माँ को इतनी बड़ी कंपनी की मालकिन के रूप में देखा तो उसके होश उड़ गए। विदिशा में भैरव बाबा के मंदिर के पीछे एक बड़ा पीपल का पेड़ और नीम का पेड़ है। यह दोनों पेड़ गर्मियों के दिनों में शीतल छाया देते हैं, इसलिए पथिक वहाँ रुक जाते हैं और बाबा भैरवनाथ के दर्शन कर थोड़ी देर विश्राम कर आगे बढ़ जाते हैं। नीम के पेड़ के नीचे कई दिनों से एक बुढ़िया ने अपना बसेरा बना लिया था। देखने में वह किसी शहर की नज़र आती थी, वह किसी संभ्रांत घर की नज़र आती थी, पर अब वह फटे कपड़े और एक जैकेट लिए यहाँ पड़ी रहती थी। आज लगभग सोलहवां दिन था। मंदिर में जो थोड़ा बहुत प्रसाद चढ़ता था या कभी कोई राहगीर उन्हें जो खाना पकड़ा देता था, उसी से उनका गुजारा होता था। राजेंद्र घुमक्कड़ स्वभाव का व्यक्ति था। वह अकेला ही मोटरसाइकिल उठाकर तपती लू में भी यहाँ से वहाँ प्राकृतिक नज़ारों का आनंद लेने के लिए घूमता रहता था। राजेंद्र के मम्मी पापा रोड एक्सीडेंट में मारे गए थे। उन दिनों राजेंद्र एमबीए फाइनल ईयर का स्टूडेंट था। अब राजेंद्र के आगे पीछे कोई नहीं था। इसी कारण थोड़ा स्वच्छंद प्रवृत्ति का होने के कारण वह प्राकृतिक दृश्यों का आनंद लेता, यहाँ से वहाँ घूमता रहता था। राजेंद्र का एमबीए फाइनल ईयर के दौरान ही नौकरी के लिए प्लेसमेंट में सिलेक्शन हो चुका था और वह अब एक मल्टीनेशनल कंपनी में मैनेजर के पद पर कार्यरत था। सप्ताहांत छुट्टी के शनिवार और इतवार को वह अपने दोस्तों और रिश्तेदार के साथ वहाँ घूमने में बिता देता था। आज वह उदयगिरी की गुफाएँ देखने के लिए विदिशा अकेला ही निकल पड़ा। इतनी लंबी मोटरसाइकिल की ड्राइविंग उसके लिए एक आनंददायक यात्रा थी, कष्टदायक नहीं। भैरवनाथ के मंदिर पर आकर वह आसपास के दृश्यों को देखने लगा। तभी उसकी नज़र नीम के पेड़ के नीचे बैठी बुढ़िया पर पड़ी। बुढ़िया के चेहरे में उसे एक अजीब सा आकर्षण और स्नेह नजर आया। शायद उसका मन हर बूढ़ी स्त्री में अपनी दादी को ही खोजता था। उसने बुढ़िया से कहा, अम्मा कुछ खाओगी? लो मेरे पास बिस्किट का पैकेट है, अपन बिस्किट खाते हैं। बुढ़िया ने उसकी ओर देखते हुए अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। राजेंद्र ने आधे बिस्किट बुढ़िया के हाथ में रखे और आधा पैकेट अपने हाथ में लेकर बिस्किट खाने लगा। खाते खाते उसने पूछा, अम्मा आप कहाँ रहती हो और इस पेड़ के नीचे कैसे बैठी हुई हो? बुढ़िया ने ठंडी सांस लेते हुए कहा, बेटा अब तो यह पेड़ ही मेरा घर है। हाँ पहले ज़रूर मैं मथुरा में रहती थी, वहाँ मेरा अपना एक शानदार बंगला है। मेरे पति के स्वर्गवास के बाद एक साल तक तो सब ठीक चला, पर धीरे धीरे मैं अपनी बहू की आंख का कांटा बन गई।
एक रोज़ मेरा बेटा मुझसे बोला, अम्मा चलो हम लोग कुछ तीर्थ स्थलों पर दर्शन करने जा रहे हैं। हम लोग ट्रेन से विदिशा में उतरे और मेरा बेटा मुझे इस मंदिर के किनारे बिठाकर यह कहकर चला गया कि अम्मा मैं कुछ ज़रूरी काम से जा रहा हूँ और दो घंटे में आ जाऊँगा। आज इस घटना को सोलह दिन हो गए, पर न तो बेटा आया और न ही उसकी कोई खबर। तब मुझे लगा कि उसकी पत्नी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी, शायद इसलिए मेरा बेटा यहाँ मुझे भगवान भैरवनाथ की शरण में छोड़कर चला गया। यह कहते हुए बुढ़िया की आंखें डबडबाए आई। राजेंद्र के मन में उसकी स्वर्गवासी दादी और उसकी माँ दोनों एक साथ उतर आए और राजेंद्र की आंखों में आंसू की दो बूंदें छलक पड़ी। राजेंद्र माता पिता की मृत्यु के बाद घर पर एकदम अकेला हो गया था। उसने बुढ़िया से पूछा, अम्मा क्या आप मेरे साथ मेरे घर चलोगी? बुढ़िया ने कहा, बेटा जब मेरा अपना खून अपना बेटा ही मुझे नहीं रख सका तो तू मुझे अपने घर ले जाकर क्या करेगा? रहने दे बेटा, मुझ पर दया मत कर, मैं यही भगवान भैरवनाथ की शरण में अपने जीवन के शेष दिन गुजार लूँगी। राजेंद्र ने कहा, अम्मा मेरे माता पिता रोड एक्सीडेंट में स्वर्गवासी हो गए और अब मेरे घर में मेरे अलावा और कोई नहीं है। आपकी शक्ल और बोलने का ढंग मेरी दादी से बहुत मिलता है। यदि आप मेरे साथ रहेंगी तो मेरे लिए कोई दिक्कत नहीं होगी, उल्टा मुझे एक सहारा ही मिल जाएगा। घर आने पर कम से कम देखने के लिए एक सूरत नज़र आएगी। आपसे अगर बन सके तो मेरे लिए आप खाना बना दिया करना और घर देख लिया करना। आपको रहने को घर मिल जाएगा और मेरे लिए मेरी माँ और दादी की एक छाया। बुढ़िया ने कहा, बेटा यह तुम्हें दो मिनट का मोह हो रहा है, एक दो दिन में मैं तुम्हें बोझ लगने लगूंगी और फिर तुम मुझे निकाल दोगे। ना बाबा ना, मैं यहीं भली हूँ भगवान भैरवनाथ की शरण में। किसी को अपने माँ बाप बोझ लगते हैं अम्मा, और दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके सर से माँ बाप का साया हट जाता है तो उन्हें बड़ी तकलीफ़ होती है। मुझे मेरी दादी बहुत प्यार करती थी और मेरे पापा मम्मी भी मेरी दादी को बहुत प्यार करते थे। आज मेरे घर में कोई नहीं है, मुझे मेरी मम्मी और दादी की बहुत याद आती है। मैं आप में अपनी दादी की ही छवि को देखता हूँ। मैं विश्वास दिलाता हूँ अम्मा कि आप मुझे कभी भी बोझ नहीं लगेंगी। गहरी सांस लेते हुए राजेंद्र बोला। बुढ़िया का गला अवरुद्ध हो गया और उसकी आंखों में आंसू भर आए। वह कुछ न बोल सकी। राजेंद्र ने बुढ़िया का हाथ पकड़ा और कहा, चलो अम्मा, शाम होने को है, अब घर चलते हैं। बुढ़िया ने अविश्वास से राजेंद्र की तरफ देखा। उसे लगा शायद भैरवनाथ ने ही राजेंद्र के मन में मेरे लिए संवेदना डाल दी है। राजेंद्र ने बुढ़िया को मोटरसाइकिल पर बिठाया और बिना उदयगिरी की गुफाएं देखे हुए ही वापस अपने घर चला आया। इस घटना को आज छह माह हो चुके हैं। राजेंद्र अब नियमित तौर पर समय से घर आता है। अम्मा जी खाना बनाकर उसके आने की प्रतीक्षा करती हैं और सोते समय उसके सिर पर स्नेह से हाथ रख देती हैं।
सुबह राजेंद्र को उठने से पहले अम्मा जी भगवान की पूजा कर लेती हैं और राजेंद्र का नाश्ता और खाना बनाकर रख देती हैं। अम्मा को यदि एक घर मिला है तो राजेंद्र को दादी और माँ का सच्चा प्यार, यही उसे बाबा भैरवनाथ की देन है। एक दिन राजेंद्र रात को काफ़ी देर से सोया था। अब उसके ऑफिस जाने का समय हो गया था, पर उसकी नींद अभी पूरी नहीं हुई थी। अचानक राजेंद्र ने अपने माथे पर ठंडी उंगलियों का स्पर्श अनुभव किया। उसे लगा जैसे उसकी माँ आकर उसे दुलार कर जगा रही हैं। दोबारा ठंडी उंगलियों का स्पर्श जब उसके चेहरे पर उसने महसूस किया तो उसने आँख खोल दी। उसने देखा, बुढ़िया माँ पूजा करके आने के बाद अपने गीले और फूलों की खुशबू भरे हाथों से उसके माथे और बाले को सहला रही थी। राजेंद्र ने अम्मा का हाथ अपने हाथों में थाम लिया और उसे होठों से छू कर फिर से माथे पर लगा लिया। उसके हाथ अपने आप बुढ़िया माँ के पैरों को जा पहुँचे और बूढ़ी अम्मा के हाथ अपने आप आशीर्वाद देने के लिए उसके सिर पर पहुँच गए। आंखें बंद कर और बुदबुदा कर अम्मा ने भगवान से कुछ प्रार्थना की। अम्मा बोली, बेटा उठो, ऑफिस जाने का समय हो गया है। राजेंद्र बोला, अम्मा, मेरे दोस्तों ने मेरे साथ मिलकर एक छोटी सी फैक्ट्री डालने का निर्णय किया है। आज से ऑफिस तो नहीं जाएंगे, बस इस फैक्ट्री की शुरुआत करनी है। दोपहर को फैक्ट्री की पूजा आपके हाथों से होनी है, आप तैयार रहिएगा। बेटा, खुद का धंधा तो खुद का ही होता है, आज तुमने सही राह चुनी है। समय के साथ साथ यही छोटी फैक्ट्री ईश्वर की कृपा, आशीर्वाद और तुम्हारी मेहनत से एक बहुत बड़ी फैक्ट्री में बदल जाएगी, ऐसा मेरा विश्वास है। कहते हुए बुढ़िया माँ की आंखों में आशा के नए दीप जल उठे। फैक्ट्री शुरू हुई मात्र एक साल हुई है, पर फैक्ट्री की ग्रोथ उसके तैयार माल की अच्छी क्वालिटी के कारण और उससे जुड़े लोगों की मेहनत के कारण बहुत तेज़ी से हो रही है। राजेंद्र अब एक और नई फैक्ट्री शुरू करने का विचार कर रहा है। राजेंद्र दिनों दिन व्यस्त और व्यस्त होता जा रहा है। अम्मा ने उससे एक दिन कहा, बेटा, सिर्फ काम ही जीवन का उद्देश्य नहीं होता, तुम्हें काम के लिए भी एक सहारे की ज़रूरत है। क्यों ना किसी एक अच्छी सी लड़की से आपका ब्याह करा दिया जाए। हाँ माँ, जीवन की व्यस्तता में और भागम भाग में कभी यह सोचने का समय ही नहीं मिला। अब इस काम को भी फाइनल कर ही लिया जाए। राजेंद्र की निगाहों में तुरंत संगीता की तस्वीर उभर आई। संगीता उसके मामा के बेटी की सहेली थी, जो पढ़ाई पूरी करने के बाद उसी के शहर में शायद कहीं नौकरी कर रही थी। राजेंद्र से उसकी मुलाकात कभी कभार हो जाती थी। उसका स्वभाव और शालीनता राजेंद्र को बहुत अच्छी लगती थी। अम्मा और राजेंद्र संगीता के घर गए और शादी का प्रस्ताव दिया। संगीता के पापा ने तुरंत हाँ कर दी और संगीता दुल्हन बनकर अगले महीने ही राजेंद्र के घर आ गई। राजेंद्र जितना प्यार अम्मा जी को करता था, संगीता अम्मा जी के गुणों से और उनके स्नेह से उससे कहीं ज़्यादा प्रभावित थी।
अम्मा जी ने इस घर में उसकी माँ का स्थान ले लिया। न जाने कैसे अम्मा जी उसके दिल की हर बात जान लेती थी और उसकी हर चाहत उसके बिना कहे ही पूरी कर देती थी। समय बीतता गया और राजेंद्र के घर में एक बेटा गीत और एक बेटी सरगम दो फूलों की तरह खुशियाँ बिखेरने लगे। हमारी अम्मा जी अब दादी बन गई थी और अब उनकी मुख्य ज़िम्मेदारी राजेंद्र और संगीता नहीं, अपितु गीत और सरगम हो गए थे। अम्मा जी का बिस्तर अब गीत और सरगम के कमरे में लग गया था। रात को सोने से पहले ढेरों कहानियाँ सुनाना और जागने के बाद एक बच्चा गीत यदि उनके गले से झूलता था तो सरगम पीठ पर झूल कर उन पर अपना स्नेह बराबरी का अधिकार सा दिखाती रहती थी। बच्चों का दोपहर का खाना बिना दादी माँ के हो यह संभव ही नहीं होता था। यदि बच्चे मम्मी पापा के साथ बाज़ार जाते तो वह जिद करते दादी माँ को अवश्य अपने साथ ले जाते। संगीता और राजेंद्र भी अपने दोनों बच्चों की ज़िम्मेदारी अम्मा जी को देकर एकदम बेफिक्र हो चुके थे। राजेंद्र अब एक बहुत बड़े उद्योगपति हो चुके थे। उन्हें संगीता के रूप में एक बहुत अच्छा बिज़नेस पार्टनर और जीवन साथी मिला था। इसी वजह से उनका उद्योग साम्राज्य अब नई नई ऊंचाइयों को छू रहा था। उनके उद्योग के ब्रांच ऑफ़िस अब देश के लगभग सभी प्रमुख नगरों में स्थापित हो चुके थे, जिनमें अनेक अनेक कर्मचारी काम करते थे। अम्मा जी का बेटा अंकित, जो उन्हें विदिशा के रेलवे स्टेशन पर उतार कर भैरवनाथ जी के मंदिर में छोड़ गया था, घर जाते समय अत्यंत अपराध बोध से ग्रसित था। अपनी निष्पाप और निरपराध माँ के साथ किया गया अन्याय उसे हर पल बिच्छू की तरह दंश देता रहता था। अपने गृह क्लेश से दुखी होकर और अपनी पत्नी के साथ सुख से जीने की चाह में उसने माँ को छोड़ तो दिया था, पर उसका अंतर हाहाकार करता रहता, जिसे वह किसी से शेयर भी नहीं कर पाता था। अब घर में उसकी पत्नी का एक छत्र राज्य था। घर के खर्चे और दुकान से फिजूल खर्ची के लिए पैसे निकालना अब उसी के इच्छा के अनुसार होने लगा था। अनाप शनाप तरीके से बिज़नेस मनी को निकाल कर अन्यत्र उपयोग करने के कारण धीरे धीरे उसका जमा जमाया व्यवसाय जो पिता के द्वारा खड़ा किया गया था मंदा पड़ने लगा और घाटे में जाने के कारण अंततः एक दिन उसने दुकान बंद कर दी। अंकित के दुकान बंद करने के बाद के कुछ दिनों बड़ी मुफिलसी में गुजरे। अब अंकित को और उनकी पत्नी को दाल आटे का भाव पता चलने लगा और अब फिजूल खर्ची का तो कोई सवाल ही नहीं था। उसके किसी दोस्त ने जो कि एक बड़ी कंपनी में काम करता था, अपनी सिफारिश पर उसकी नौकरी अपनी कंपनी में लगवा दी और इस तरह से अंकित की गाड़ी फिर से चल निकली। अब तक अंकित के भी दो बच्चे हो चुके थे। एक बार ठोकर खाने के बाद अंकित अब कंपनी में भी बहुत मन लगाकर काम करता था। बुद्धिमान तो वह था ही, मन लगाकर काम करने के कारण फैक्ट्री में उसे उचित सम्मान मिलने लगा।
अब वह अपनी फैक्ट्री का एक महत्वपूर्ण कर्मचारी हो गया। अंकित की कंपनी में स्थापना की सालगिरह का वार्षिकोत्सव था। सभी एम्प्लॉई की परफॉर्मेंस के आधार पर पुरस्कार वितरण होना था। अंकित मेहनती तो था ही, योग्य भी था, उसे भी योग्यता के लिए पुरस्कार मिलना था। यह पुरस्कार उनकी कंपनी के मालिक के द्वारा दिया जाना था। नियत तिथि को पुरस्कार वितरण समारोह शुरू हुआ। यह पहली बार था जब मथुरा के एम्प्लॉई अपने मालिक अपनी कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर से रूबरू हो रहे थे। आज उनकी फैक्ट्री में और उनकी कंपनी में विशेष दिन था। मैनेजिंग डायरेक्टर अपनी माँ और बच्चों के साथ प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए आ रहे थे। प्रोग्राम शुरू हुआ और पुरस्कार वितरण के लिए मैनेजिंग डायरेक्टर साहब से अनुरोध किया गया। मैनेजिंग डायरेक्टर स्टेज पर आए और उन्होंने कहा, आज हमारी कंपनी जो कुछ भी है हमारी अम्मा जी के आशीर्वाद से, अम्मा जी की प्रेरणा से है। मैं पुरस्कार वितरण करने का सही अधिकारी नहीं हूँ। मैं अम्मा जी से अनुरोध करता हूँ कि कृपया वह आएँ और अपने कर कमलों से हमारे सभी प्रतिभागियों को पुरस्कार वितरण करें। अम्मा जी स्टेज पर आईं। उनकी स्मृतियों में यह शहर फिर से जीवंत हो उठा। इसी मथुरा शहर में तो वह ब्याह कर आई थी, यहीं उनका बेटा था और यहीं उनकी हवेली थी। यहाँ की गली गली और द्वारकाधीश, कृष्ण जन्मभूमि, भूतेश्वर और न जाने कितने मंदिर जहाँ वह दर्शन करने अपने परिवार के साथ जाती थी, उनकी आंखों के सामने जीवंत हो उठे। अम्मा जी अपने आंखें पोंछते हुए स्टेज पर आई। अनाउंसर प्रतिभागियों के नाम बोलते गए और अम्मा जी उन्हें एक एक कर पुरस्कार देती गईं। तभी अनाउंसर ने एक और नाम पुकारा, अंकित जायसवाल। अम्मा जी के चेहरे पर यह नाम सुनकर न जाने कितने भाव आए गए। सामने वाला व्यक्ति कुछ पहचाना सा लग रहा था, परिचित सा लग रहा था। अम्मा जी ने ध्यान से देखा, सचमुच में उनका ही तो बेटा था अंकित, अंकित जायसवाल, जो उन्हें तीर्थ यात्रा का झांसा देकर विदिशा के भैरवनाथ मंदिर में बड़ी बेदर्दी से छोड़ गया था। अम्मा जी की आंखों में प्यार और नफरत एक साथ उभर आए। उन्हें ऐसा महसूस हुआ जैसे सारी दुनिया तेज घूम रही हो। बड़ी मुश्किल से उन्होंने अपने आप को संभाला। अम्मा जी ने अपरिचित की तरह अंकित को पुरस्कार थमा दिया और अपना मुंह दूसरी तरफ कर लिया। अंकित ने ध्यान से देखा, पुरस्कार देने वाली महिला कोई और नहीं, उसकी अपनी माँ थी। अंकित माँ के पैरों में गिर पड़ा। उसे विश्वास ही नहीं होता था कि इतने बड़े साम्राज्य की अधिष्ठात्री उसकी माँ ही है। अंकित ने हाथ जोड़कर माँ से माफ़ी मांगी और कहा कि माँ चलो घर चलना है। माँ ने कहा, कैसी माँ, कैसा घर, मेरा तो बेटा उसी दिन मर चुका जिस दिन मुझे बेतवा नदी के किनारे छोड़ कर आया था। आज के बाद न मैं तुम्हारी माँ हूँ और न ही तुम मेरे बेटे।
कहकर अम्मा जी पुरस्कार वितरण बीच में ही छोड़कर अपनी सीट पर जा बैठी। वह सोचने लगी, अंकित जायसवाल शुरू से ही अपनी माँ का बड़ा लाडला था, पर था वह एक कमज़ोर मानसिकता का व्यक्ति। जब उसकी शादी जया से हुई तो शुरू में तो सब ठीक ठाक चला, पर जया को भी एहसास हो चुका था कि अंकित एक कमज़ोर व्यक्तित्व का व्यक्ति है और इस पर अपना पूरा नियंत्रण किया जा सकता है। अंकित के पिता की मौत के बाद घर और दुकान की सारी ज़िम्मेदारी अंकित के ही पास आ गई। अंकित वैसे तो बुद्धिमान व्यक्ति था, पर वह अपनी पत्नी जया का कहना कभी नहीं टाल पाता था। वह उसकी सभी सही और गलत मांगे हमेशा पूरी करता रहता था। अंकित के पिता सेठ रोशन लाल मथुरा की एक जानी मानी हस्ती थे। उनकी किराने की और ड्राई फ़ूड की एक बहुत बड़ी दुकान थी। रोशन लाल मितव्ययी व्यक्ति थे और पैसे को संभाल कर खर्च करना जानते थे। वे पैसे की कद्र करते थे और पैसा उनकी। इस कारण में घर में बहुत सुख समृद्धि थी, जो उनकी मृत्यु के बाद भी कायम थी। जया का भाई जितेंद्र भी अपने पिता का बिज़नेस संभाले हुए था, पर उसके कपड़े के व्यवसाय में बहुत घाटा हो गया था। अपनी दुकान संभालने के लिए उसे बहुत सारे पैसे की सख्त ज़रूरत थी और पैसा मिलने का एक ही साधन था, वही सबसे सरल साधन भी था, वह था जया, अपनी बहन का घर। वह जया के पास पैसे मांगने आया। इतना सारा पैसे का इंतज़ाम जया अंकित की मदद लिए बिना नहीं कर सकती थी। जब उसने अंकित से पाँच लाख रुपए अपने भाई जितेंद्र को देने की बात कही तो अंकित सोच विचार में पड़ गया। शाम को अंकित ने यह सारा घटनाक्रम अपनी माँ को सुनाया। माँ बहुत समझदार थी। उन्होंने कहा, बेटा, अभी तुम्हारे खुद का व्यवसाय उतना अच्छा नहीं चल रहा है जितना तुम्हारे पापा के समय में चला करता था। इस समय इतना सारा पैसा व्यवसाय में से निकालना व्यवसाय को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। यदि दस पचास हज़ार की बात है तो तुम अपने साले को तुरंत दे सकते हो, पर इतना रुपया व्यवसाय से निकाल कर देने की मैं तुम्हें कभी भी इजाज़त नहीं दूँगी। जीवन में पहली बार अंकित ने माँ का हवाला देते हुए बड़े साहस से जया को पाँच लाख रुपए देने से मना कर दिए और उसका भाई मुँह लटका कर वापस चला गया। बस उसी दिन से जया अपनी सास राज दुलारी की जानी दुश्मन बन गई और हर छोटी छोटी बात पर उसने अपने असहाय विधवा सास को टोकना कचोटना शुरू कर दिया। और तो और वह उसके खाने में भी कभी नमक ज़्यादा डाल देती और कभी उसकी सब्ज़ी की कटोरी में ढेर ढेर मिर्ची डाल देती। जब वह पूजा के लिए और भजन के लिए बैठती तो जया ज़ोर ज़ोर से अपने फिल्मी गाने म्यूजिक सिस्टम पर बजाने लगती। उनकी छोटी सी गलती पर वह उनसे ऐसा व्यवहार करती जैसे कोई नौकरों से भी नहीं कर सकता था।
जया को हर पल यही एहसास होता कि यह राज दुलारी ही हैं जिनके कारण उसके भाई का व्यवसाय ठीक से नहीं जम पाया। जब इस बुढ़िया ने मेरे भाई का भी भला नहीं होने दिया तो अब यह तो मेरी आंख का कांटा बन गई है, जिसे किसी न किसी तरह से निकाल फेंकना होगा। यही विचार उसके मन में राज दुलारी के प्रति जहर घोलता रहता था। राज दुलारी हमेशा खामोश रहती थी। वह अपने बेटे और बहू को बद्दुआ भी नहीं दे सकती थी। वह कुछ भी नहीं कर सकती थी। बस अकेले गिरधर गोपाल जी की मूर्ति के सामने खड़े होकर और हाथ जोड़कर अपनी मौन अश्रुधारा से ही अपनी सारी शिकायत और व्यथा उन्हें सुनाती रहती थी। अंकित चाह कर भी अपनी माँ का पक्ष नहीं ले पाता था। अब अपनी सास की एक एक बात में जया सौ सौ नमक मिर्च लगाकर अपने पति को दुकान से लौटने पर सुनाती रहती थी और अंकित भी अपनी उस माँ को जिसे वह जान से भी ज़्यादा प्यार करता था, बहुत जली कटी बात सुना देता था और तरह तरह से अपमानित करता था। वह सोचता था कि शायद ऐसा करने से जया का गुस्सा कम हो जाए और घर में शांति बनी रहे। एक दिन जब राज दुलारी गैस पर कढ़ाई में सब्जी बना रही थी तो उन्हें चक्कर आने लगा। अनजाने में ही गैस पर बन रही उबलती सब्जी उसकी कलछी से छिटक कर वहीं पास में खड़ी जया के पेट पर आकर गिर गई। जया ने घर में महाभारत मचा दिया और बेचारी राज दुलारी अपने अनजाने में हुई गलती पर क्षमा मांगती ही रह गई। वह गलती जो उनसे अनजाने में हो गई थी, जया की निगाह में क्षमा के योग्य थी ही नहीं। शाम को जब अंकित दुकान से घर आया तो जया ने बताया कि उसकी माँ अब उसकी जान की दुश्मन हो गई हैं और आज उन्होंने उबलती सब्जी उसके ऊपर फेंक कर मारी। अब वह उसको जहर देकर भी मार सकती हैं। अब इस घर में या तो मैं रहूँगी या फिर आपकी माँ। यह कहकर कैकेयी की तरह अपने पति का हाथ झटक कर जया अपने कमरे में बंद होकर बैठ गई। अंततः कमजोर मानसिकता वाले अंकित के सामने एक ही रास्ता बचा रह गया, वह था अपनी माँ का परित्याग। यदि वह अपनी माँ को वृद्धाश्रम में छोड़ता है तो उसे समाज की जग हसाई का भय था, इसलिए उसने तीर्थ यात्रा जाने की बात अपनी माँ से की और माँ को विदिशा स्टेशन के पास बाबा भैरवनाथ के मंदिर में छोड़कर चला आया। माँ को इस तरह असहाय छोड़ने के बाद अंकित एकदम बेसहारा हो गया और उसका मन उसे हर पल इस अपराध के लिए कचोटता रहता। अब जया पैसे खर्च करने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र थी। उसने अंकित पर दबाव बनाकर छल से और प्यार से पाँच लाख रुपए की पूंजी व्यवसाय से निकालकर अपने भाई जितेंद्र को दिलवा दी। उन दिनों इतनी पूंजी किसी व्यवसाय के लिए एक बहुत बड़ी पूंजी हुआ करती थी। इतनी पूंजी निकलने के बाद अंकित के व्यवसाय की गति धीमी और धीमी होती चली गई और धीरे धीरे अंकित को घाटा उठाने के कारण अपनी दुकान बंद करनी पड़ी। घर में दो दो बच्चों का बोझ और नकारा पत्नी।
अंकित का जीना दुश्वार हो गया। मुफलसी के उन दिनों में उसके किसी परिचित ने एक फैक्ट्री में काम दिलवाया और इस फैक्ट्री में जब उसे अपनी माँ के हाथों से पुरस्कार मिला तो वह बहुत चकरा गया। माँ के द्वारा उसकी घोर उपेक्षा उसे अपनी अक्षम्य करनी का एहसास दिला गई और वह घाव जो उसने माँ को त्रास देकर अपने मन में बनाया था, अब इस चोट से नासूर बन गया। वह अपने दुख को न तो अपनी पत्नी से शेयर कर सकता था और न ही दोस्तों से, क्योंकि कोई भी दोस्त ऐसे किसी दुष्ट पुत्र की इतनी गंदी करनी को पसंद नहीं कर सकता। वह इतवार का दिन था, उसके ऑफिस की छुट्टी थी। अंकित अपनी पत्नी के साथ स्कूटर से राधा गोपाल जी के पहाड़ी स्थित मंदिर पर दर्शन के लिए गया। जैसे ही वह भगवान की मूर्ति के सामने हाथ जोड़कर और आंखें बंद कर प्रार्थना करने लगा तो उसे ऐसा लगा जैसे भगवान भी कुटिल दृष्टि से उसके द्वारा किए गए भयानक पाप के लिए हंस रहे हों। घबराकर उसने आंखें खोल ली। मंदिर से घर की ओर स्कूटर से लौट रहे अंकित की मानसिक स्थिति अपराध बोध से और अपने खुद के द्वारा किए गए अपनी माँ को असहाय छोड़ने के कुकर्म से इतनी व्यथित हो गई कि उसे सामने से आता हुआ ट्रक भी दिखाई नहीं दिया। तेज धड़ाके के साथ स्कूटर ट्रक से टकराया और जया और अंकित दूर तक ट्रक में उलझे स्कूटर के साथ घिसीटते चले गए। अंत में ट्रक का पहिया अंकित के सिर से ऊपर से होता हुआ गुजर गया और उसके सिर का कचूमर निकल गया तथा जया का एक हाथ और एक पैर पहिए के नीचे दबकर हमेशा के लिए शरीर से अलग हो गए। घर पर दोनों बच्चों की देखरेख के लिए अब कोई भी नहीं था। जया के मायके से उसका भाई जितेंद्र आया तो सही, पर उसे लगा कि ऐसी स्थिति में अभी हाल ही में उसे उधारी के लिए हुए पैसे वापस करने होंगे। यह सोचकर वह यह एक दिन अपनी बहन के पास रहकर और बहाना बनाकर घर वापस लौट गया। अंकित के दोस्त भूषण ने, जो उसके साथ फैक्ट्री में काम करता था, सारे घटनाक्रम की जानकारी मैनेजर को दी। मैनेजर ने फ़ोन से पूरी जानकारी अपने मालिक और डायरेक्टर राजेंद्र को दे दी। जब राजेंद्र फ़ोन पर मैनेजर से बात कर रहा था तो राज दुलारी वहीं टेबल पर बैठकर उसके साथ नाश्ता कर रही थी। अंकित जायसवाल का नाम सुनकर उनके कान खड़े हो गए और उन्होंने राजेंद्र से पूछा, क्या हुआ बेटा? राजेंद्र ने कहा, कोई अंकित जायसवाल नाम का व्यक्ति जो उसकी फैक्ट्री में काम करता था और जो आपसे पुरस्कार भी ले चुका था, आज अचानक एक्सीडेंट में मर गया है। माँ के हाथ से मुंह में जाता हुआ कौर छूटकर नीचे गिर गया और उनकी आंखों से अपने बेटे की मौत की खबर सुनकर अश्रुधारा बह निकली। कुछ क्षण मौन रहकर उन्होंने राजेंद्र को बताया कि अंकित उनका वही इकलौता बेटा था जो उन्हें विदिशा के मंदिर में छोड़कर चला गया था। राजेंद्र के मुंह पर अंकित के लिए घृणा के भाव उभर आए और वह बोला, जैसी करनी वैसी भरनी, जो अपनी माँ का ही नहीं हो सका उसके लिए यही सजा भगवान ने उपयुक्त समझी। माँ कुछ देर तक खामोश रही, फिर अचानक ही उनके चेहरे पर दृढ़ निश्चय उभर आया। राज दुलारी ने कहा, बेटा मुझे कुछ दिनों तक के लिए वापस मथुरा जाना है।
अंकित का अंतिम संस्कार भी करना है और अनाथ हुए बच्चों को भी देखना है। मैं जब समय मिलेगा तो दोबारा तुम्हारे पास आ जाऊंगी, मेरे जाने का इंतज़ाम कर दो। इतना सुनकर राजेंद्र की पत्नी रुपयों से भरा हुआ एक छोटा सा बैग लेकर आई और राज दुलारी के हाथ में देते हुए बोली, माँ यह थोड़े से पैसे हैं, रख लीजिए, आपको वहाँ काम आएंगे। आंखों में आंसू भरे राज दुलारी ने स्नेह से बहू के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, बेटी मैं अभी यह पैसे तुमसे नहीं ले सकती। तुम्हारा प्यार और स्नेह यह मेरे लिए सबसे बड़ी पूंजी है। तुम लोगों ने मुझ बेसहारा को आश्रय दिया, यही बहुत है। मैं तुम पर और बोझ नहीं बनूंगी। राजेंद्र ने पैसों से भरा हुआ यह बैग मां के सामान में ज़बरदस्ती रख दिया और कहा, कोई माँ अपने बेटों पर बोझ कैसे हो सकती है? यदि आप यह पैसे लेकर नहीं जाएंगी तो मुझे लगेगा कि शायद मुझसे कोई बड़ा अपराध हो गया है जिसका दंड आप मुझे दे रही हैं। चुपचाप पैसे रख लो माँ, नहीं तो मैं रो पड़ूंगा। राज दुलारी आंखों में आंसू भरे हुए अपना सामान लेकर कार में बैठ गई और कार उसे लेकर अपने घर मथुरा की ओर चल पड़ी। क्या जया को अपनी गलती का एहसास होगा? क्या राज दुलारी राजेंद्र के पास वापस लौट आएंगी या उनका कुछ और ही फैसला होगा? जया और उसके बच्चों की ज़िंदगी अब क्या मोड़ लेगी? राज दुलारी का क्या फैसला होगा? जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला और अंतिम भाग। अगर आप इस कहानी का अगला भाग सुनना चाहते हैं तो comment में यस और नो ज़रूर लिखिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like, share and channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगली कहानी में।